हाथ की रेखाएं तो आपको पता ही होगा लेकिन आप शायद नहीं जानते होंगे कि आपके हाथों पर आधा चान जैसा एक निशान बनता है और ये निशान आपके दोनों हाथों को जोडने पर बनता है जियोतिश शास्त्र के अनुसार हाथ की रेखाएं देखकर हम अपने भविश्य का थोड़ा बहुत पता लगा सकते हैं और हाथ की रेखाएं देखकर हम आने वाले कल के लिए पहले से तयारी कर सकते हैं लेकिन आज हम आपको हाथ की रेखाएं के बारे में नहीं बलकि हाथ बने आधे चांद का मतलब बताने जा रहे है। जिन लोगों की दोनों हथेली जोडने पर आधा चांद का निशान बनता है। झाल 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 झा